नमस्कार दोस्तों मैं स्ट लॉजर सचे दिन स्वागा तो आप दिन दन करता हूं अपने सभी प्रियरश्कों का जुलाई महीने का अंतिम सप्ता आपके लिए क्या लेकर आ रहा है यह मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में इस वीडियो में उपाये भी होंगे इस वीडि साथ दिनों की यह सप्ता आपके लिए क्या लेकर आने वाला है क्योंकि यह जीवन का ऐसा सप्ता है जो आप कुछ नया दे सकता है कुछ अच्छा दे सकता है आपको आईए जानते हैं सप्ताहिक राशी फल आपकी राशी का यह जानकारी चंद राशी और राशी पर आधा कोasters के स्वी इसके पासます अगर आप समक करने सी घृषक कि शाली हो जाए है एक शादी होती और को चुकी है को इस दूर हो जाएगा बच्चे अच्छी निकलेगे बच्चों को प्रहाई लिखाए अच्छी होगी, दिमाग शान्त होगा, गुरुसा कंट्रोल आएगा, पढ़ाई लिखाई अच्छी होगी, दुकानदारी अच्छी चलेगी, बैवाहिक जीवन अच्छा चलेगा, नौकरी में तरक्की मिलेगी, क्योंकि इस रुद्राक्ष के अंदर भगवान शिव महापा है, सावन के महीने में जो भी वक्ति से रुद्राक्ष को धारन करता है, वो शिव का प्रिय होता है, और शिव यानि की महाकाल, जिसके उपर महाकाल का हाथ हो, जो महाकाल को अपने गले में धारन करे, उसका यमराज भी कुछ नहीं बगार सकते, उसे ना शनी की साड़े सा अगने मादर से ये जीवन जो जीवन आपको इश्वन ने दिया है ये भी सफल और मिल्तियु के बाद भी शिव लोग में आपको इस थान मिलेगा ऐसा शास्त्र कहता है S14 इसका कोड है S14 1100 रुपए कीमत है और एक के साथ एक फ्री है आप मंगाईए पहनिए औरिजिनल नेपाली रुद्राक्ष है यकीन मानिए शिवन आपको बहुत प्यार देंगे आपको जीवन का जितना जहर है ये रुद्राक्ष उसको पीकर सारे जीवन में आपको अमर् चुरूत की आफ़ी में आपका स्वास्त अच्छा रहेगा खुशी आपको चहरे पर दिखाइप पड़ेगी समाजी जीवन में दोस्तों यारों में रिष्टेदारों में भाई बहनों में इन सब गतिविदियों में पाटियों में आप शामिल रहेंगे सम्मानित ब्यक्त पैसो की अगर आपने बीमा वगेरा कराया हुआ तो को दिक्कत नहीं होगी सब्ता के अंतिम भाग में संकेत दिलना है कि आप उपने बच्चों के शिक्षा को लेकर उनके स्वास्त्र पर कुछ खर्चा कर सकते हैं मनरंजन जैसी चीज़ों पर घूमने फिलने पर मौज मस्ती पेईसा खर्चों सकता है घर में टी फर ईवो के नहीं पर पिसे खर्चों सकता है आपको DaUND के छेंगे आपको गुप तरास्तों से धन की प्राप्ति होगी, ज़िए आप कुछ पलावाट वगएरा खईना चाहते हैं, मकान खईना चाहते हैं, दुकान खईना चाहते हैं, पुराना मकान किराये पे देना चाहते हैं, या कुछ और करना चाहते हैं, प्रापर्टी से सम्मद्री ची कथ होगी उठना बैटना अच्छे लोगों के साथ होगा वहां खरीदना वहां देखना क्या किते हैं विंडो शॉपिंग करना इस तब आपके शौक हो सकते हैं आपके संबंद माता जी से शुब होंगे टीवी मीडिया फिल्मी दुनिया से जुड़े हैं तो लाब होगा जम खरी देंगे बच्चों के साथ परिवार के साथ घुमने फिनने में पैसा लगाएंगे आप जीवसाती के साथ सम्मद मदूर रहेंगे घर की सजावट में पैसा खर्च करेंगे सामाज की गदिविदियों में लें देंद में पैसा खर्च करेंगे 27 तारी अच्छा खासा या माबाप प्यार में जान्मूज कर सकते हैं नॉवब अच्छे काम करें नौखली में नौफली करेंगे स्वास्त अच्छा रहे गए कर मन में प्रसंता रूस्सा बना रहे गा परवारे कर समाजी कुस्तों में भाग लेंगे वयपारियों को बाहए गगा लंबी यात्राओ का लाँ START खेल कुरूप में आपको लाब होगा अच्छा प्रजशन करेंगे मान समान पदक जीतेंगे 30 जुलाई 2022 की बात करें विद्यारती अध्यन में रूची लेंगे प्रेमी युगर जोडों के लिए दिन सभागिका रहेगा वहवार आपको बहुत अच्छा रहेगा सभी को अप पैसा लगाईएगा शरीर में ताकत होगी दिमाग चंचल होगा 31 जुलाई की बात करें तो विद्या में सभलता प्राप्ती के लिए दिन अच्छा है नौकरी करने लोग अपना कारे पूरा आत्विश्वास के साथ करेंगे मन में पसंता रुस्सा बना रहेगा पारेबार भी शांदार भी देगा आपके लिए सप्ता कहीं न कहीं असी पच्छा शुप पढ़नाम लेकर आ रहा है और आपके लिटकी रंबर रहने वाला है छे अब देखिए अगर आपकी जरम खुननी में ग्रहों के स्थिती बढ़िया है तो सब कुर बढ़िया है शांदार आप आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं गुरू की स्थिती लगन में हैं गुरू लगन में जब बैठते हैं आपकी मीन राशी बैठेंगे तो हंस नामक पंच महापुरुश योग का निर्मान भी कर रहे हैं तो आप एक चीज़ को बहुत धियान से समझ जीजे गुरू यहां प पक्ष में ही होगा वशरते आपको गल्ती ना करें आपके कुल्ली में ग्रह खराब हैं इसके अलावा अब आपके लिए क्या उपाय बहतर रहेगा इस सब्ता में वह भी जाल लेते हैं आपने अपना राशीफल सुना एक एक दिन का हाल सुना आपको समझ में आ गया होगा और कम क्या कैसे करना है अब उपाय क्या करना है ने कि सावन का महिना चल रहा है सावन के महिने में भगवान शिव को आप बेल पत्र धतूरा दूर्द नहीं पंचामरत सब कुछ अर्पन करिए मुँए शीजनल फल अर्पन करिए वरत रखिए आपकल्ल्या आठ होगा हरु मान जी की वासना भी करिए, भगवान शिव को, भगवान हनुमान को शमी के पत्तों से उनका जलाविशेक करिए, उनको शमी के पत्ते चढ़ाईए, क्योंकि शमी के पत्ते जो होते ना वो स्वान के समान होते हैं, तो इससे आपकी मनों कामना एपोड होंगी, ये देखिए चोटा तो पाए है, बागी आप उत्रा विशेक करा सकते हैं, बहुत कुछ करा सकते हैं, और सबसे महत्पूँ और सबसे इंपॉटेट बात में आपको बता दू, आप मानिए या ना मानिए, ये जो शिव कवच आपको दिख रहा है, ये शिव कवच धारण करिए, क्योंकि रुद्राक्ष को सावन के महीने में खरीदना सबसे शुब माना जाता है, और इस कवच को धारण करके आपको जीव में सिव शुबता आएगी, सभी बुराईयां दूर हो जाएगी, क्योंकि भगवान शिव हमेशा धर्ती पर नहीं होते हैं, सिव सावन के महीने में अपन काल की किरपा हो, उसका काल भी कुछ नहीं बिगार सकता, तो आप पूर रूप से सुरक्षित होंगे और जीवन का आनंद लेंगे, इस शुब का बच्व को धारण करके, ऐसा मैं नहीं कहता, ऐसा शास्त्र कहता है, ये ओरिजिनल नेपाली रुद्राक्ष है, S14 कोड है, 11 12 रुप्य कीमत है, एक के सारे एक फ्री है, मंगाईए पहनी और सावन के महीने में शुब के प्री है, और इसको सिर्फ सावन के महीने में नहीं, जब तक आपका जीवन है, तब तक धारण करिए, रुद्राक्ष दिन पर दिन आपको शुब फल देता है, इसके कोई भी अ शुपरभाव नहीं होते हैं, महीला पुरुष बच्चे कोई भी धारण कर सकता है, जो नियम कानून होंगे, वह आपको बताती है जाएगे, हर्योग नमस्कार